सिलिकेट्स, स्टार्ट हो रहा है, सिलिकेट्स, हैडिंग डाल लीजे मुझे सबसे पहले पुछा गया, सिलिकेट्स हैं क्या तो पहले तो ये समझीए, कि ये एक एसेड है, सिलिकन, ओएच, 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 ओएच सिलिकन की किती वैलेंस है, चार तो यह कौन सा हुआ, salicylic acid ठीक है, जो भी है इसका इसके आयन क्या क्या हो सकते है SI O- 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 इस पर कोई भी metal आ जाएगा तो यह उसका क्या क्या लाएगा, derivative तो silicates की definitions क्या होगी अब आप मेरे को बताओ silicates are derivative of silicic acid heading डाली जीए, silicic acids silicates are silicates are derivatives of silicic acids अब इससे जो भी बनेगा वो क्या हो जाएगा silicates हो जाएगा यहा सोनो अगर यहाँ पर इनायन तो है, यहाँ पर कोई भी केटायन होता है एने सोडियाम, पोडेशियम, रूबीडियाम मैंगनेशियम, कैलसियम, इंस्टाइशियम तो यह सब क्या हो जाएगे silicates समझ में आ रही है बात अब बात आती है silicates को समझने के लिए पहले SiO2 को भी समझना पड़ेगा SiO2 SiO2 और SiO2 यह चीज तो अतार लीजिए आप SiO2 कैसा होता है? इस तरह से माल लीजिए SiO2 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 Silicon Oxide सही है क्या लगता है यह PiBond कौन सा बन रहा है? 2P 2P PiBond की बात कर रहा हूँ यहाँ यह कौन सा PiBond बनता है? 2P 3P Unstable Stable यह Unstable होते ही यह किसमें तूट जाएगा? SiO यह वाला बन तूटेगा? कुछ समझ में आ रहा है? तो Oxygen की एक Valency फिरी हो जाएगी और Silicon की देखा जाए तो दो Valency फिरी हो जाएगी यह है Silicate Silicon Oxides ठीक है तो अंतर क्या है? Silicates और Silicon Oxides में अंतर है Silicates में Metal है थोड़ा साथ समझना इसको Silicates का formula क्या हो जाएगा? SiO4-4 और Silicates का क्या हो जाएगा? यह तूटी है Valency चार्ज नहीं आ है इसका formula क्या हो जाएगा? SiO2 पहला अंतर तो Silicates और इसमें कोई समझ में आ रहा है? इसमें Metal होगा यह क्यालाएगा Metal Silicate जबकि यह होगा Network Bonding के साथ और यह पता है क्या रखेगा? Diamond like structure रखेगा Diamond भी Network होता है Silicon Oxygen Silicon Oxygen और इस तर से एक और unit आ गई Oxygen, Silicon और एक और इधर unit आ गई तो हर Silicon कितने Oxygen से जुड़ा होगा? 2 Sorry, 4 और हर Oxygen कितने Silicon से जुड़ा होगा? 2 Oxygen दो Silicon से होगा जबकि हर Silicon 4 Oxygen से जुड़ेगा तो क्या लिखेंगे आप? Each Silicon Attached यद बंड़ेगा 4 Oxygen वहरस और हीच ओचिजन bonded by two silicon atoms समझ में आगया तो ये है एक अंतर silicate और silicon oxide में silicate में जनरली metal की वजह से या impurities की वजह से color आजाते हैं आता है न आपने नहीं देखा ruby पुखराज ये सब silicate सी तो है लेकि metal की वजह से impurities की वजह से इनमे color होता है quota stone, red stone वहां का लाल पत्तर फेमा से कहते हैं न ऐसा तो उनमें कोई नो कोई metal की वज़े से color होता है तो यहाँ यह बात हो सकता है due to metals, ions they have colored metal ion की वज़े से color होता है लेकिन pure silicate transparent होता है sorry silicon oxide transparent होता है it is colored due to metal ion metal ion या ions एक से ज़्यादा आयन जिशभी हो सकते है जबकि यहाँ क्या लिखोगे आप इसके बात it is a transference transference and very hard like diamond लेकिन diamond से कम like diamond diamond की तरह होता है लेकिन diamond जितना नहीं होता समझ में आ रहा है एक होना और एक की तरह दिखना वैसी वाली बात है तो दिखता है पूर्ण तरह से वैसा नहीं हो रहा तो इसका मतलब pure silicate को अपन कोई एक और नाम दे common और उसको बोल सकते हम quards quards pure silicon oxide quards हो गया आपके बिलकुल transference तो बहुत ज़्यादा hard होता है तो कुछ जैसे company watch की quards उसने नाम रख दिया लगिए इसका लब यह नहीं कि वह quards C है वह तो company का नाम है सही है ना तो quards अगर बनाते हो आप pure silicon oxide तो बहुत hard होगा transparent होगा तुमने देखा होगा मिट्टी में कहीं बार एसे stone में निकलते हैं जो transparent है उनमें कोई color ही नहीं लगता तो ऐसा लगता है वह पत्तर नहीं ग्लास के टुकड़े हैं वह होते हैं silicon oxide समझ में हरी है लिए अगर उनमें colored है तो metal भी होंगे मैटल होंगे तो और एनायन चैनल नियुक्त हो गया इनके उपर चार्ज होता है इनके उपर चार्ज नहीं होता ये भी एक difference है दे हाव चार्ज पार्टिकल्ट आर चार्ज पार्टिकल्ट देया नूट्रा यह तो एक चीज नूट्राल है पूरा लूब बन गया कु का समाज में है हर ऊक्सीजन ढूरां सिलीक चार Old On全ash communism को समझ में आ इसलिकन और से दउलिका ऑंग्साईट में क्या different है तो कोई भी चाहर रंतर बताऊ सबसे पहला हम सर्फिकयर प्कोंद्र चाक सहता है औरिक यों इ anticipate मेंनि अधिताम होता है यह जीन सिलिकला जबकि silicon oxide बहुत ज़्यादा hard भी होता है, समझ में आ रहा है, पक्का, या हर oxygen दो silicon से जुड़ी होगी होती है और infinite loop होता है, infinite का मतलब बहुत बढ़ा loop, जबकि इसके अंदर finite loop होता है, एक ही तो silicon है, बागी तो oxygen है, हाँ दो माल लिया, चलो थोड़ा सा बढ़ गया loop, लेकि silicate हो गया, तो क्या आपको मेरी बात समझ में आई, कुछ बेजे में घुसा, that's the difference between silicate and silicon oxides, पहले तो ये difference अपने समझा, why SiO2 does not exist in gaseous form, क्यों, क्योंकि इसका pi bond stable नहीं होता, pi bond stable नहीं होता तो network bonding मना लेता है, और जिते भी compound network bonding मना आते हैं, जैसे graphite, diamond, वो सब क्या होते ह हैं, सब क्या होते हैं, solid, तो आप ये भी लिख सकते हो, SiO2 solid है, और ये क्या है, gas है, क्या इसमें network bonding है, हाँ, ये infinite loop हो गया, वो मैंने बना भी रखा है, infinite loop, not network bonding, कुछ कुछ समझ में आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, तो बस आने दो, तो अगला question क्या होगा, why SiO2, why SiO2 is solid, whereas SiO2 is gas, तो आप answer लिख लो, लिख लो, ये question तो बना ही लो, why SiO2 is solid, not gas, तो क्या answer बनेगा, in SiO2, pi bond is not stable, in SiO2, pi bond between 2p and 3p orbital is not stable, and dissociate and convert in network bonding. dissociate and convert in network bonding, and all network bonding molecules are solid in nature, all, solid तो होती ही है, उनों के boiling point और melting point क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं, heading होगा हमारा silicates के अंदर ही, representation of silicates, representations of silicates, representations of silicates, सही है, कैसे represent करेंगे हैं, देखो इदर ध्यान से, बहुत प्यार से देखना शुरू करें, यह आपके बाद silicon है, यह O- है, यह O- है, यह O- है, पता है, यह कौन सा होगा, चली पहले तो लिखी लो एक बार, O- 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 यह तो ही इसकी Lewis structure, अपर Lewis से कुछ भी नहीं बता सकते, एक्च्वल क्या होगी, O- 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 O-, टेटर एडल, कोई समझ मैं है, टेटर एडल होता है, यह सोनो, और टेटर एडल को, हम ऐसे भी नहीं लिखना चाहते हैं, हम ऐसे लिखना चाहते हैं, नया तरीका, यह silicon, और इस तरह से पकड़ाएं, कि पीछे वाला oxygen ऐसा दिखाए है, दिख जाएगा तो अच्छा है, तो यह silicon हो गया, और आप मालो suppose नीचे से देख रहे हो, तो पीछे वाला क्या दिखेगा हो, oxygen, उसके पीछे आजाए, ज्यादे किसी भी टेटर एडल के अंदर, आप इसके साथ एक को तो पीछे ला सकते हो, और जब एक को पीछे बीस डिग्री, तब आपको मैं बताना चाहूँगा, यह डार्क करेंगे अपन, यह किसको रिपरेजेंट कर रहा है, silicon को, जबकि बाकी oxygen कहाँ पर है, आपको बताना पड़ेगा मुझे, oxygen यहाँ पर है, oxygen यहाँ पर है, और oxygen यहाँ पर है, और एक और oxygen है जो यहाँ पर है, तो total कितनी oxygen है इसमें, चार, हर oxygen at least one silicon से attached होगी, मजबूरी है उसकी, at least बोला है, तो बाकी की दूसरी वैलेंसी खाली है, इसका मतलब उसके उपर क्या चार्ज होगा, जल्दी से बताओ, जल्दी से बोलो, oxygen एक, कितनी वैलेंसी होती ही, oxygen की, दो, अगर एक silicon से जोड़ी हुई है, तो उसके उपर कितना चार्ज है, माइनस, क्योंकि वो एक वैलेंसी के साथ, फ्लोरीन बनी हुई है, आरी यहाँ समझ में, और oxygen कब फ्लोरीन बनेगी, जब उसके उपर एक negative होग तो O- होगा, तो यह किसका format है, इसका हो गया, कुछ-कुछ समझ में आए, अगर किसी ने यह वाला silicate बनाया, बना सकता है, किसाब यह silica ने, और oxygen माइनस, oxygen माइनस, oxygen माइनस, और एक oxygen कॉमल ले लिया, तो यह कौन साथ आयन के लाएगा, पाइरो, समझो, क्या होगा, कोई समझ माँ आए, कैसे बन रहा है, वो का वो ही है, sulfuric acid, pyrosulphuric acid, कोई समझ माँ आए, तो यह pyrosilicates हो गया, silicic acid का silicate हो गया, तब तो समझ माँ गया, अब इसको ऐसे कैसे represent करे है, हाँ या ना, ऐसे represent करेंगे, बोलो समाझ में आ रहा है ना, आ रहा है, अब इसको ऐसे कैसे represent करें, ध्याँ से सुनना, silicon, ध्याँ से दिखेंगा, बहुत प्यारा diagram बना रहे हैं अपन, थोड़ी जी, इस जगह मेरे को क्या चाहिए, drying अच्छी होनी चाहिए आपके, तो बताओ, इस जगह, silicon कहां कहां पर है, silicon ये रहा, ये silicon, silicon, छोटा सा, oxygen कहां कहां पर है, ये माली जी, एक oxygen, दो oxygen, तीन oxygen, चार oxygen, कितने oxygen मेरे को ऐसे बनाने, जो दो silicon से जुड़े हो, एक, उन पर कोई चार्ज नहीं होगा, तो इस को मेरे को ऐसे बनाना है, तो मैं ऐसे बना लो, तो यहां मेरे पास, एक और मैंने silicon बनाया, और बाकी oxygen बना लिया, तो बताइए, इसका formula क्या था, SI 207-6, अब इसको पढ़ना सीखो, इधर देखो सामने फिर एक साथ लिख लेना, SI, कैसे पढ़ने हैं, SI 2, एक और दो, जितने triangle है, उतने silicon होगे, अब oxygen कितने होगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, यह तो छे हैं, और एक बीच वाला, तो जितन, साथ, बीच वाले पर चार्ज नहीं होगा, बाकी सब पर चार्ज होगा, तो माइनस 6, समझ में आरी यह बात, मैं फिर बोल रहा हूँ, जहां से देखना, सिलिकेट को, जो oxygen, corners में, bridge नहीं है, यह bridge oxygen है, bridge silicon, दो silicon atom से जुड़ेगा, bridge oxygen, दो silicon atom से जुड़ेगा, bridge oxygen, दो silicon atom से जुड़ेगा, और उस पर चार्ज नहीं होगा, और बाकी के oxygen, corner वाले, सिर्फ एक silicon से जुड़ेगा, और उसके उपर minus 1 charge होगा, समझ में आरी यह बात, अगर किसी ने का सर में यह triangle को उपर की जगर नीचे बना लूँ, मेरे पिताजी का कुछ ही नी जा रहा है, ठीक है ना, मेरा कुछ भी नी जा रहा है, तुम्हारी मर्जी आए उपर बनाओ, तुम्हारी मर्जी आए ऐसे बनाओ, तुम्हारी मर्जी आए ऐसे बनाओ, triangle बना दो तो या तो ऐसे बना लो यदि किसीने वह आङ का मैं एसे बनाना चाहता हूं मैंने का बहुत बढ़िया है विए जल्दी बाजी में बनाया हुआ है लेकिन पिल्कुल सही है कितने सिलिक한 नहीं है? दो triangle दिख रहे हैं ना? खतम बात, दो, सब तीन वाला बनाना है, यह तीन, तीन के लिए सर आप कैसे फॉर्मल रिखोगे, मैंने बहुत आसान है, कैसे लिखूंगा हो, ध्यान से सुनना, एक, दो, तीन, चार, पांच, यह वाला, छे, साथ, आठ, गिनना सिखाओं एक बार, एक, दो, तीन, यह कॉमन इसको अकॉंट नहीं कर रहा है, अभी रुक जाओ एक नाट, सही कर रहे हो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आ तो जितने खुले होए ऑक्सीजन है, वो तो चार्ज होगी है, माहिनस एट, और बंदे होए ऑक्सीजन यह, कोई दिक्कत, अच्छा, चलिए, तो आप मेरे को बताईए, कि आप, यह सारे लाइनर सिलिकेट्स हैं, आपने क्या नाम पढ़ा इनका, सबसे पहले आपके पास यह फॉर्मला था, एसाई, ओफॉर माइनस फॉर, एक सिलिकन, फिर आया, एसाई टू, फिर आया, एसाई थ्री, तो देखें, यहां तो एक एक का आप इंक्रिमेंट कर रहे हो, ऑक्सीजन में कितने का इंक्रिमेंट हो रहा है, चार, तीन, तीन, अगला क्या आएगा, फि एक उपर बना लिया, एक नीचे बना लिया, जिसने भी बनाया, बढ़िया बनाया, ओविसली में नहीं बनाया, बता इसका फॉर्मला क्या होगा, एसाई फोर, ओ, एक, दो, तीन, गिलिया, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चार्ज कितना होगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, तो कैसे आपको इंक्रिमेंट दिख रहा है, हमेशा दो बढ़ते जा रहे हैं, तो ये चीज समझ में आ गई आपको, इतने सारे सिलिकेट्स बना लिया आपने, तो ये सिलिकेट की एक क्लास सी हो गई, क्लास का मतलब लीनियर क्लास, तो लिख लीजिए लीनियर सिलिकेट्स के बारे में, हैडिंग, अगला हैडिंग ही रहेगा, लीनियर सिलिकेट्स, एक टेबल बना देते हैं, अपन जो भी अपनने बढ़ाया, linear silicate की table बना देते हैं मैं बनाऊ हटा दें लिखें तो linear silicate की table बनाते हैं बड़ी आसी अपको रिपर्जेंट करना आ गया अच्छे से काफी intelligent हो यार मुझे मालूम सा संगत का सर आएगा इतना जल्दी आएगा वह idea नहीं था तो चलिए heading क्या रहेगा linear silicate linear silicate का आपके पास table कैसी बनेगी सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले कौन सा था si o4-4 कैसे represent कर रहे थे आप फिर कौन सा था si 2 o जल्दी बोलो 7-6 कैसे represent कर रहे थे फिर कौन सा था si 3 o 10 minus जल्दी चे बोलो 8 क्या formula बना था si 3 o 10 फिर इसके बाद si 4 o क्या था यहाँ पर थर्टी इन माइनस 10 इसके बाद general formula अगर कोई मेर से बोले तो si n पक्का तो यह हमेशे क्या हो रहा है देखो क्या formula बनेगा अगर इसका कोई formula बनाने के लिए के तो si n तो होई गया एक दो तीन चार 3 n प्लस 1 तो o 3 n माइनस 3 n प्लस 1 और माइनस यहां चार्ज क्या होगा 2 n प्लस 2 सोच के देखो माइनस लगा के 2 n प्लस 2 बोलो यास और नो ब म् नो के दो करना सका थाइनस प्लस 2 माइनस व्लस माइनस ईना इसका को प्लस' को आ जसका कर दो सत्या मैंस कार कुछ कुछ समझ में आ रहा है इसके अगर example कोई लेना चाहे तो क्या हो जाएगा अगर मैंने पड़ेगा में को छे लेने तो cf3 si o4 ले लूँगा या क्या ले लूँगा l2 si o4 यहां कितना लेना माइनस 8 तो बहुत सारे ले सकता हूँ चलो ऐसा भी तो ले सकता हूँ ca2 और si2 नहीं al2 al2 3 2 6 7 8 हो गया 3 2 6 7 8 बोलो यह सोड़ो और क्या ले लूँगा si 3 8 बस अम माइनस लेना लिखूँगा मैं कोई समझ में है यहां मेरे को कितना लेना 10 तो यहां पर हो सकता है mg2 mg ca कौन मुझे मना करेगा si2 आएगा यहां पर o7 समझ में आगई बात तो क्या मेरी language समझ में आगई कितना प्यारा है इसके example भी हो गए structure हो गई और यह example हो गए silicate के types तो इस पूरी कहानी में आपको अच्छे से समझ में आ गया हूँ लिखें इसको बढ़िया से लिखें आप क्या चार्ज बताना बहुत मुश्किल है क्या चलो नहीं मालूम में हमें जनरल फॉर्मूला नहीं मालूम बदाओ इसके उपर क्या इकाल सकते हैं सिलिगन की वैलेंसी कितनी होती है प्लस फॉर और ऑक्सीजन पर क्या होगा माइनस सजीदा निकल जाएगा नेट चार्ज इतना दो कर सकते हैं यह तरीका बूरा नहीं है अगर आपको एकदम से याद नहीं आए लेगें फिर भी हमारे लिए एक बैसिक सा आइडिया होना चाहिए तो समझ में आ रहा है इसको डाई आपको यादे मैंने डाई सल्फियूरिक एचीट को पाइरो सल्फियूरिक एचीट भी बोला था तो इसका मतलब यह पाइरो सिलिकेट्स भी है पारी और सीनिकर बाकी यह क्या होगा इसके दो नाम होगे पाइरो भी होगा और डातना एक बाकी यह तो सिलिकेट्स मोन लखाने की ज़रूदत ने होतीि है डाई ट्रीटटा-पंतटा-इध्अ-अ-ठा तो क्या आई वी जगह बता सकते हूं अगर आपको यहां पर बोल दिया जाये बताईए यहां पर डेढय ऐ जाये पर मैं क्या निकल सकते हां काशे निकालो के नहीं मालूम आप तो क्लिकेट वहां तो सबसे पहले कौन सा method याद आएगा मुझे, calcium पे plus 2, plus x multiply by plus 3, plus 3 multiply by plus 4, यह सब पे तो plus 4 आएगा, plus 10 multiply by minus 2 is equal to 0, by solving this equation we get x value is 2, खतम, भूल जाओ, इतना याद करके लिखने से अच्छा है, ऐसे निगाल देना, question पे भी depend करता है, यह तो हम तब use कर पाएंगे, जब अपन कोई general formula पूछा जाए, मेरे पास तो बहुत alternate method भी है, कुछ समझ में आ रही है, मैं क्या बात कर रहा हूँ, तो silicate आपको समझ में आया या नहीं आया, easy है यह tough है, easy, easy और very easy, very easy, तो इसमें ऐसी कोई भी चीज नहीं है, जो भूलने वाली हो, दो दिन बात क्या भूलोगे, क्या भूलोगे, बस आपको सिलिकन की वैलेंसी या रखनी है, यह चार है, बीच वाला oxygen, neutral होगा, corner वाले, एनायन होगे, वही जैसे sulfur के लिए कर रहे थे आप, आप sulfuric acid, pyrosulfuric acid नहीं पढ़ा आपने मेर से, पढ़ा है ना, सब कुछ पढ़ा है ना, तो हम बात करें, cyclic silicates के भी, cyclic silicates, तो heading क्या ड़ेगा आपका, cyclic silicates, यह cyclic silicates के तर से work कर रहे होंगे, ध्यान से सुनिएगा, माल लीजिए आपको cycle बनानी है, तो minimum कितने atom से cycle बनेगी, तीन, यह तीन आपने ले लिए, चार, चार ले लिए, पांच, यह पांच ले लिए, और छे भी हो सकते हैं, तब जाके cycle की जैसी feel आएगी, यह सोनो, अब यह जो corner atom है, इसको हमेशा oxygen बनाओ, तो जब oxygen बनाओगे, तो silicon का होगा, इस जगा, corner atom को हमेशा क्या बनाओ, oxygen, तो यह आपका बन गया, समझ में आगया आपके पास, कितने silicon होगए आपके पास इसमें, तीन, अब इसको मैंने क्या बोला है, क्या बनाने को बोला है, oxygen, तो जब इसको oxygen बनाओगे, तो यह silicon, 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 यह देखो, कितना आसानी से बन रहा है, तो यहाँ आपको cyclic silicate बनाने में कोई दिक्कत आई, बोलिए, easy और very easy, very easy, यह cyclic silicate से आपके तयार होगए, yes, अब चलिए इसकी एक बार formula पर work करते हैं, फिर एक साथ मेरे साथ ही बनाना, देखो इदर सामने, मुझे बताईए इसमें कितने silicon हैं, इसमें 4, तो 4 silicon, इसमें 6, अब बताओ इसमें oxygen कितने हैं, एक, दो, तीन, तो बाहर की तरफ हैं, चार, पांच, छे, ये भी अलग-अलग हैं, छे, उसके अलवा, साथ, आठ, नू, यास और नू, चार्ज भी है, चार्ज किसके इस पर होगा, इस पर होगा और इस पर होगा, तो 2, 2, 4, 2, 6, इसमें क्या होगा, 8 कितना होगा, 12, और चार्ज कितना होगा, बिलकुल 8, सही है, सिलिकन 5 होगा, और 10 कितना होगा, 15, कैसे 15 आएगा, कि 5, 10, 15, नहीं दो होगा, 5, ये हो जाएंगे, इस पर किस पर चार्ज नहीं होगा, इस पर नहीं होगा, तो चलिए, यहाँ क्या होगा, और चार्ज कितना होगा, 18, और चार्ज कितना होगा, माइनस, तो मैं क्या ट्रिक बना सकता हूँ, मैं ऐसे बोल सकता हूँ, और चार्ज कितना होगा, क्या बात है, आप सुब पेदाईशी इंटलिजेंट होगा, या मेरे साथ, संगत का असर तो आएगा है खेर आप तक, तो यह approach भी बन गया और यह इनका common formula भी बन गया, किसके लिए, cyclic silicates के लिए, लिख लें इसको, तो बात कर रहे हैं हम two-dimension sheet silicates की, यह two-dimension sheet silicates का मतलब क्या होगा, एक sheet है, infinite sheets बने हुई है, अब इसको ऐसे समझिए, यह aint sheet है, यह aint sheet है, यह aint sheet है, यह aint sheet है, तो ऐसे तो बहुत सारी sheet है बनी है रहे गी, कुई समय में आ रहे हो इह बात? तो अब हमें इनको ही पकरना है कि यह कैसे हम इसको बना सकते हैं, और इसके लिए आप infinite loop की तरह देखते रहेंगे, तो जब आप इस तरह का sheet silicate बनाने की कोशिश करेंगे तो आपको कुछ न कुछ मिलेगा ही मिलेगा यहाँ पर आप बनाना शुरू करेंगे तो देखें, बहुत सारे चीज़ें आईगे आपके वास कि इसको कैसे आप बना रहें पहले कुल मिला के इस तरह से हमारे पास सिलिकेट्स आयागा और पूरा लूप बनता चला जाएगा तो क्या इस तरह का हमारे लिए सिलिकेट्स जो बनेगा आप समझेगा इसके अंदर हमारे पास क्या है सिलिका ने, सिलिका ने, ये सिलिका ने ये इस तरह से अटेश होता चला जाएगा हमें इस पर बहुत ज़्यादा भी नहीं सोचना है कि इन्फाइनाइट लूप में हमारे पास बन चुका है तब ही मैं बहुत बड़ा नहीं बना पा रहा है लेकिन हाँ एक आईडिया दे दिया आपको कि कितना बड़ा लूप बन जाएगा तो सिलिकेट्स के लिए अगर आपको इस तरह का बनाना है तो थोड़ी और महनत करनी पड़ेगी करें इसको बात करते हैं थ्री डामेंशन सीट सिलिकेट्स थे थ्री डामेंशन सिलिकेट्स अगर थ्री डामेंशन सिलिकेट्स की बात करेंगे आप तो फिर वह एक तरह से होगे कौर्ट्स ही ओ गया आपका जो एसाई ओ तो के नाम से जाना जाएगा आप इसको ऐसे समझीए यह आपके बास ऐसाई ए ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ टेटराड़ चैनल प्रॉपर टेटरड़ और हर एक टेटर अडल में एक एक टेटराड़ समझ में आगया है यहां पर तो हर एक tetra idol होगा हर silicon की अपकी कितनी वैलेंस होगी एक दो तीन चार एक दो तीन चार एक दो तीन चार एक दो तीन चार तो इस तरह की structure में हर oxygen 2 silicon से ओर हर silicon 4 oxygen से जोड़ायगा तो ये टेट्राइडरल हो जाएगा टेट्राइडरल तो ये हमारे लिए प्रॉपर ऐसा ही O2 हो जाएगा each oxygen attached two silicon atom and each silicon attached four oxygen atoms ये रहा हम अरा से लिकेट्स लिख लीचे इसको जिएगरो जाएगा एपिता मैंट जास्ट लिएगरो लिएगा